हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Apna Study Lecture में। मैं हूं Anil Yadav और आज आपके साथ हाजिर हैं एक नए और बहुत महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बात करेंगे, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, samlanb chaturbhuj आकार का कोई खेत है या प्लॉट है तो उसका क्षेत्रफल डिसमिल में, बीघा बिस्वा में कैसे कन्वर्ट करेंगे। ये मुझे पर्सनली जो कि कांटेक्ट किया गया था और वहाँ पे मुझे व्हाट्सएप किया गया था कि सर ये मेरा फिगर है और इस आकार का मेरा खेत है, इसको आप बता दीजिए कितना क्षेत्रफल इसका निकलेगा। तो फ्रेंड्स, इसी कड़ी में अगर आपके भी मन में कोई प्रश्न है जिसे आप जानना चाहते हैं तो आप हमसे जुड़ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, उसका मैं वीडियो आपको प्रोवाइड कर दूंगा। और इसी कड़ी में मैंने आपको दो चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है, नीचे आप जाएंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा दो चैनल के लिंक, मनुस्था ज्ञान और मनुस्था लेक्चर्स। ये दोनों नए चैनल हैं, इस पर मैं आपकी कमेंट के थ्रू वीडियो प्रोवाइड करता हूं, तो जो भी कमेंट आता है उस पर मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करता हूं, इसलिए चैनल पर विजिट करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आइए वीडियो को देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले जो उन्होंने प्रश्न किया था, बाकायदा फिगर बना के भेजा था कि यहाँ पे 90 फुट है, 90 फुट इधर लंबाई है और नीचे जो मेड़ है उसकी लंबाई इन्होंने बताई थी 116 फुट। ठीक है, अब ये कहा था कि इसका क्षेत्रफल आप बता दीजिए कितना होगा। देखिए, इनके फिगर के अनुसार ये कौन सा चित्र लग रहा है, samlanb chaturbhuj. samlanb chaturbhuj की कंडीशन क्या होती है? samlanb chaturbhuj कोई भी खेत या कोई भी प्लॉट, कोई भी आकृति samlanb chaturbhuj तभी कही जाएगी जब उसके चारों भुजाओं में से कोई दो भुजा क्या हो, समांतर हो। दो भुजा अगर समांतर है तो वो आकृति samlanb chaturbhuj हो सकती है। ठीक है, अब इसमें तो बहुत सारे आयत भी है, वर्ग भी है, ये भी आपकी आ, कहेंगे कि ये भी आपकी समांतर भुजाएं होती हैं, बशर्ते मैंने आपको कहा कि दो भुजाएं इसमें कंपलसरी हैं कि क्या हों, समांतर हों। ठीक है, तो इस आकार का भी हो सकता है samlanb chaturbhuj और इस आकार का भी हो सकता है, और ये चारों आकार जो हैं किसके हैं, ये samlanb chaturbhuj आकार के। तो यहाँ पे फ्रेंड्स जो कमेंट आया था वो आया था कि इधर 90 फुट है, इधर नीचे 116 फुट है। ठीक है, अब इन दोनों मेड़ों के बीच की लंबाई जो थी, जो समांतर भुजाएं उनके बीच की लंबाई यहाँ पे आई थी 46 फुट। अब इसका क्षेत्रफल बहुत ही आसानी से आप निकाल सकते हैं। सिंपल आपको करना क्या है, ये कौन सा आकार है, samlanb chaturbhuj. अब samlanb chaturbhuj आकार के खेत का क्षेत्रफल या कोई आकृति है samlanb chaturbhuj के आकार की है तो उसका मेन फार्मूला होता है समांतर भुजाओं का योग। समांतर भुजाओं का योग यहाँ पे कितनी है, यहाँ पे 116 है और कितना है, 90 है। तो इनका क्या करना है, योग कर देना है। अगुणित ऊंचाई यानी दोनों समांतर भुजाओं के बीच की दूरी वही होती है ऊंचाई। दो समांतर भुजाओं का योग इंटू समांतर भुजाओं के बीच की दूरी बटे दो, ये फार्मूला होता है। तो सिंपल कुछ नहीं करना था इसमें, 116 और 90 को जोड़ देना था और गुणा कर देना था 46 से और भाग कर देना था दो से। तो 116 और 90 को जोड़े तो यहाँ पे कितना वैल्यू आ गई, यह आ गई आपकी 206। अब दो से इन्होंने क्या किया, छियालीस को काट दिया तेईस, और तेईस गुणित दो सौ छः गुणा किया तो ये वैल्यू निकल के आई चार हज़ार सात सौ अड़तीस वर्ग फुट। अगर आपके भी कोई ऐसी आकृति बन रही है खेत या प्लॉट की तो आप आसानी से इसको निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, सेम फॉलो करिएगा जैसे जैसे मैंने यहाँ पे बताया है आपको वैसे कर लेना, रिजल्ट एकदम ओके हंड्रेड परसेंट सही आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे चार हज़ार सात सौ अड़तीस वर्ग फुट कुल क्षेत्रफल निकल गया। अब इस प्लॉट का ज़मीन का जो कि क्षेत्रफल निकल गया। अब आपके मन में है कि इसे हम बिस्वा में, डिसमिल में, धूर में कन्वर्ट करना है तो कैसे कन्वर्ट करेंगे। सबसे पहले हम डिसमिल की बात करते हैं। तो देखिए प्लॉट का कुल क्षेत्रफल कितना है, चार हज़ार सात सौ अड़तीस वर्ग फुट। अब एक डिसमिल में आपका वैल्यू जो होती है चार सौ पैंतीस दशमलव छः वर्ग फुट होती है। कितना होती है, चार सौ पैंतीस दशमलव छः वर्ग फुट एक डिसमिल में। वहीं अगर वर्ग गज की बात करते हैं तो यह अड़तालीस दशमलव चार वर्ग गज के बराबर होती है। और वहीं हम अगर वर्ग मीटर की बात करते हैं तो चालीस दशमलव सैंतालीस वर्ग मीटर के बराबर होती है। अब आपको कुछ भी नहीं करना था, डाटा आपने किस में निकाला था, वर्ग फुट में। तो वर्ग फुट में कितना है चार हज़ार सात सौ अड़तीस और एक डिसमिल की वैल्यू कितनी है वर्ग फुट में चार सौ पैंतीस दशमलव छः। तो सिंपल चार सौ पैंतीस दशमलव छः से भाग कर देना था, ये वैल्यू आपकी निकल के आती डिसमिल में जो कि दस दशमलव सत्तासी डिसमिल के बराबर है, यानी दस डिसमिल से ज़्यादा है। अब डिसमिल कहाँ चलता है, ऐसे बहुत सारे ज़िले, बहुत सारे राज्य हैं जहाँ पे डिसमिल प्रयोग की जाती है। मध्य प्रदेश हो गया, उत्तर प्रदेश में आपका अगर बात करें तो इधर बिजनौर, अलीगढ़, मेरठ, इस इस तरह आपका क्या वैल्यू इस्तेमाल की जाती है, डिसमिल। तो ये वैल्यू आपकी निकल के आ जाएगी। वहीं बिहार, आपका झारखंड, उधर भी वैल्यू इस्तेमाल की जाती है। तो ये डाटा याद रखिएगा, एक डिसमिल में कितना वर्ग फुट, कितना वर्ग गज, कितना वर्ग मीटर होता है। ठीक है, गज बात करें हम एकड़ की, डिसमिल की और hectare की, ये सब वैल्यू समान रहती हैं, ये कहीं पर बदलती नहीं है। ठीक है, अब हम बिस्वा की बात करते हैं, क्योंकि बिस्वा में कितना वैल्यू निकल के आएगी, बीघे में निकलती तो पूरी पूरी वैल्यू यहाँ पे है नहीं, क्योंकि सत्ताईस हज़ार दो सौ पच्चीस सत्ताईस हज़ार दो सौ पच्चीस वर्ग फुट होता तो एक बीघा होता यूपी के हिसाब से। लेकिन आपके यहाँ क्या बीघे की वैल्यू चलती है, आप अपने पटवारी से संपर्क करिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि हर एक स्टेट के लिए मैं डाटा नहीं प्रोवाइड कर पाता हूँ, क्योंकि अगर सब के लिए प्रोवाइड करने लगूंगा तो बहुत बड़ा लंबा वीडियो बन जाएगा। तो एक बीघे की वैल्यू आपको पता करना है, उससे आपको भाग करनी है जो भी डाटा क्षेत्रफल निकला है। अब एक बिस्वा की वैल्यू तेरह सौ इकसठ दशमलव पच्चीस वर्ग फुट होती है यूपी में। ठीक है, तेरह सौ इकसठ दशमलव।
पच्चीस वर्ग फुट। ये वैल्यू कहाँ से आई है? एक बीघे में बीस बिस्वा होता है, एक बीघा की वैल्यू होती है सत्ताईस हज़ार दो सौ पच्चीस। तो इसमें बीस से भाग करोगे ना तो आपका तेरह सौ इकसठ दशमलव पच्चीस वर्ग फुट निकल के आ जाएगा। अब कुल क्षेत्रफल है चार हज़ार सात सौ अड़तीस और एक बिस्वा की वर्ग फुट में वैल्यू है तेरह सौ इकतीस, तेरह सौ इकसठ दशमलव पच्चीस। तो चार हज़ार सात सौ अड़तीस में तेरह सौ इकसठ दशमलव पच्चीस से आप भाग कर दीजिए, जो भी वैल्यू निकल के आएगी वो आपको बिस्वा में निकल के आ जाएगी। यहाँ पे तीन साढ़े तीन, तीन भी बिस्वा से ज़्यादा है, साढ़े तीन बिस्वा से कम, तीन बिस्वा से ज़्यादा। अब एक बिस्वा में बीस धूर होता है, एक बिस्वा में क्या होता है? बीस धूर। तो बिस्वा की जगह बीस से गुणा कर देंगे तो ये धूर में निकल के आ जाएगा। तो सिंपल तीन बिस्वा नौ दशमलव छः धूर जमीन निकल के आ जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपने कमेंट किया था, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों तक शेयर कर दीजिए। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, नमस्कार।